हम हदूप के एक main component map Hadoop distributed file system को ऑलरेडी देख चुके हैं। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि Map Reduce क्या है। हम Map Reduce को टिपिकली किसी टेक्निकल एग्जाम्पल को यूज़ करके या उसके सहारे से समझने की बजाय एक रादर इंटरेस्टिंग और एक फ़न एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। तो let's say कि अगर हमारे पास एक डेक ऑफ कार्ड्स है जिसमें 52 कार्ड्स होते हैं और हमें प्रॉब्लम ये दिया जाता है कि इन कार्ड्स को इनके चार डिफरेंट सूट्स में डिवाइड किया जाए। तो नॉर्मली इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग सबसे ऊपर पड़ा हुआ कार्ड उठाएंगे, उसकी वैल्यू देखेंगे और वो जिस सूट से बिलोंग करता होगा उसको उस पाइल में रख देंगे। तो अल्टीमेटली हमारे पास चार डिफरेंट पाइल बन जाएंगे, लेकिन हमें 52 कार्ड्स को वन बाय वन देखना पड़ेगा। तो ये एक इसमें अगर हमारे पास एक रिसोर्स है जो कि ये काम कर रहा है तो उसको पूरे 52 कार्ड्स के ऊपर वक्त गुजारना पड़ेगा, तो हर कार्ड को आइडेंटिफाई करके उसके रेलेवेंट सूट में डालना पड़ेगा। तो अगर हम लोग इसी एग्जाम्पल को Map Reduce के पर्सपेक्टिव से देखें तो इस एग्जाम्पल को Map Reduce किस तरह से हल करेगा। तो सबसे पहले क्या होगा कि हम लोग एक वर्कर को यूज़ करने की बजाय या एक शख्स को यूज़ करने की बजाय या एक रिसोर्स को यूज़ करने की बजाय हम लोग चार रिसोर्सेज को यूज़ कर लेंगे और हम लोग एक से ज़्यादा रिसोर्सेज बेसिकली यूज़ करेंगे। इस केस में मैंने बाय कोइंसिडेंस चार कर दिया और हम लोग क्या करेंगे कि अपने 52 कार्ड्स को छोटे पाइल्स में रैंडमली डिवाइड करके इन चारों रिसोर्सेज को दे देंगे। अब इन चारों रिसोर्सेज के सामने भी एग्जैक्टली वही प्रॉब्लम है जो हम पहले देख रहे थे कि इन्होंने हर कार्ड को उसके रेलेवेंट सूट में डिस्ट्रीब्यूट करके रखना है। तो ये अपने पास चार पाइल्स बना देंगे चारों सूट्स के। तो बेसिकली अगर आपके पास चार रिसोर्सेज हैं, उनको हम लोगों ने equally divided number of cards दे दिए सॉर्ट करने के लिए, तो उन्होंने अपने पास चार चार पाइल्स बना दिए। अब उसके बाद हमारे पास जो अल्टीमेट गोल है या अल्टीमेट हमारा जो आउटकम है वो हमें ये चाहिए कि हम लोगों को एक्चुअली सारे 52 कार्ड्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है इनटू इंडिविजुअल सूट्स। तो उसके लिए हमें एक स्टेज ये देखना पड़ेगी कि हम लोगों के पास जो चारों रिसोर्सेज हैं उनसे हर सूट का जो उन्होंने अलग से पाइल बनाया है उसको लेके और उसको एक बड़ा पाइल बना के इवेंचुअली हम लोग अपने फिर उसी एंड रिजल्ट पे वापस पहुंच जाएंगे। तो अगर इस पूरी Map Reduce जॉब को मैं ज़रा ब्रेक डाउन करके देखूं तो हमारे पास जो ओरिजिनल सूट ऑफ कार्ड्स है 52 का, उसको चार रिसोर्सेज में डिवाइड करना, इसको मैपिंग फेज़ कहते हैं। तो बेसिकली इन मैपिंग फेज़ हम लोग इनपुट को स्प्लिट करते हैं, उसके बाद अपने मैपर्स डिफाइन करते हैं और वो मैपर्स जो हैं वो हमारे इनपुट को की वैल्यू पेयर्स में डिवाइड कर देते हैं। मतलब कि अगर मेरे पास एस ऑफ हार्ट्स है तो मैं एस ऑफ हार्ट्स मेरा की है और उसकी वैल्यू ये है कि मेरे पास एक एस ऑफ हार्ट्स का कार्ड है।
जो मेरे पास इसकी आउटपुट है उसको रिड्यूस फेज़ कहते हैं, और रिड्यूस फेज़ में हमारे पास रिड्यूसर्स होते हैं जो कि इन रिजल्ट्स को, मैपर्स के रिजल्ट्स को फिर रिड्यूस करके और हमें अपना एक्चुअली फाइनल रिजल्ट सेट देते हैं। और इन the middle ये जो आपको बहुत सारे एरोज नज़र आ रहे हैं इसको शफल फेज़ कहते हैं, और इस शफल फेज़ में एक्चुअली हमारे पास जो इनपुट है और वो डिफरेंट हमारे मैपर्स के पास सिस्टम डिस्ट्रीब्यूटेड है, हम उसको इकट्ठा करते हैं, रीशफल करते हैं और अपने रिजल्ट सेट के मुताबिक उसको शफल करके हम लोग रिड्यूसर्स को पास ऑन कर देते हैं। तो अगर इसी एग्जांपल को लेट से कि अगर हम लोगों ने ओरिजिनली एक बंदे से सॉर्टिंग करवाने की बजाय चार लोगों से अलग अलग सॉर्टिंग करवा के उनके रिजल्ट्स को फिर कंपाइल करके अपने पास रखा, तो लेट से कि एक बंदे को ये काम करने में 5 मिनट लगते हैं और चार लोगों को इंडिविजुअली ये काम साइमल्टेनियसली करने में 3 मिनट लगते हैं या 2 मिनट लगते हैं लेट से। तो अगर हमारा टारगेट ये हो कि हम लोगों को ये काम 1 मिनट में करना है, तो हम लोग इसके लिए क्या कर सकते हैं कि इसी एग्जाम्पल के अंदर हम लोग अपने नंबर ऑफ मैपर्स बढ़ा सकते हैं, और उसके बाद हमारा बाकी का वहीं रिड्यूसिंग का फेज़ आएगा जिसमें इन 8 मैपर्स से फिर हम लोग उनकी आउटपुट लेंगे और उसको रिड्यूस करेंगे और हम अपना रिजल्ट सेट निकाल लेंगे। तो बेसिकली नंबर ऑफ मैपर्स बढ़ाने से the amount of time जो हम इसके ऊपर स्पेंड करेंगे वो हम लोग अपना इफेक्टिवली आधा कर सकते हैं। तो बेसिकली ये एक बहुत ही हाई लेवल ओवरव्यू है मैप रिड्यूस फ्रेमवर्क का, जो कि हदूप के अंदर सेंट्रली यूज़ किया जाता है for bringing data into Hadoop. तो अगर हम लोग कुछ हाई लेवल ओवरव्यू देखें कि एक्चुअली मैप रिड्यूस है क्या और इसकी थोड़ी कैरेक्टरिस्टिक्स को लिस्ट डाउन करें। सबसे पहले ये एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग मॉडल है for processing large data sets. जैसा कि अभी हम लोगों ने अपनी एग्जांपल में भी देखा, ऑल्दो एक आर्बिट्रेरीली छोटे साइज़ की एग्जांपल के 52 कार्ड्स को स्प्लिट करना, बट एक बंदे की बजाय जब हम लोगों ने नंबर ऑफ रिसोर्सेज बढ़ा लिए तो हम लोगों ने अपनी प्रॉब्लम को डिस्ट्रीब्यूट किया और हेंस हम उसको काफ़ी तेज़ी से प्रोसेस कर पाए। तो इसी तरह जब हमारे पास बड़े डेटा सेट्स होते हैं तो हम उनको अक्रॉस हदूप क्लस्टर डिस्ट्रीब्यूट करके प्रोसेस करवाते हैं, तो हम लोग उसको काफ़ी जल्दी प्रोसेस कर लेते हैं। Secondly, map reduce as a concept Google ने कंसीव किया था। गूगल फाइल सिस्टम एक्चुअली वो कॉन्सेप्ट है जो कि हदूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम के बैकएंड पे चलता है, और मैप रिड्यूस का कॉन्सेप्ट भी गूगल में कंसीव किया गया। मैप रिड्यूस को किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इम्प्लीमेंट किया जा सकता है और एक्चुअली बहुत सारी डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इसके मुख्तलिफ वेरिएंट्स मौजूद हैं। जो है वो जावा में लिखा गया है, और जैसे मैंने एक मैपार की डिस्ट्रीब्यूशन दिखाई थी तो उन लोगों ने मैप रिड्यूस के कॉन्सेप्ट को सी में इम्प्लीमेंट किया है।
Map reduce programming language नहीं है, लेकिन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यानी ये एक डेटा प्रोसेसिंग फ्रेमवर्क है बेसिकली। तो it's not a programming language, क्योंकि मैप रिड्यूस को बहुत सारी डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इंप्लीमेंट किया जा सकता है। Hadoop as a distribution map reduce के कॉन्सेप्ट को इम्प्लीमेंट करता है और फाइनली मैप रिड्यूस जो है वो एज अ सिस्टम जब हदूप का पार्ट बनता है तो वो मैनेज करता है हमारी communication between different nodes, transfer करता है डेटा बिटवीन डिफरेंट नोड्स और उन डिफरेंट नोड्स के ऊपर हमारी जो पैरेलल एग्जीक्यूशन है उस चीज़ को भी मैनेज करता है, basically across a distributed execution and storage system. तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम लोग मैप रिड्यूस की जॉब को तोड़ के उसके डिफरेंट कंपोनेंट्स को स्टडी करेंगे।